क्लास 11 में जो यूनिट 1 है computer fundamentals, इसमें हम पहला चैप्टर computer fundamentals देख रहे हैं। इसमें हम देखेंगे किस तरीके से कंप्यूटर इवॉल्व हुआ, एवोल्यूशन देखेंगे, अलग अलग जो जनरेशन है उसके बारे में बात करेंगे, जो बेसिक ऑपरेशंस हैं कंप्यूटर की उस पर नजर डालेंगे, और जो कंपोनेंट्स हैं एक कंप्यूटर को जो बनाते हैं उनके साथ में इंटरकनेक्शंस क्या होते हैं, आपस में कैसे ये इंटरैक्ट करते हैं उसे देखेंगे। साथ में जो बूटिंग होती है, हम कहते हैं ना कंप्यूटर बूट हो रहा है या बूट हो गया, लैपटॉप बूट हो गया, वो क्या होता है इसको देखेंगे। और कंप्यूटर्स को कैसे क्लासीफाई किया जाता है, अलग अलग भाग में कैसे क्लासिफिकेशन होता है इसका, उसको भी जरूर डिस्कस करेंगे। तो कंप्यूटर अब हर जगह पर है। आपके हाथ में जो मोबाइल है वो भी एक कंप्यूटर की संज्ञा आप दे सकते हैं। चाहे आप एजुकेशन की बात करें, रिसर्च की बात करें, या फन की बात करें, ट्रैवल टूरिज्म की, वेदर फोरकास्टिंग की, जो आप सोशल नेटवर्किंग, फेसबुक, ट्विटर ये सब करते हैं, ई कॉमर्स हो जैसे अमेजन और फ्लिपकार्ट ये सब करते हैं आप, ये अब इंडिस्पेंसेबल हो गया है। यानी कि अब इसको अगर हटा दिया जाए आपकी लाइफ से तो लाइफ स्टैंड स्टिल पे आ जाती है। तो हमारी लाइफ को इसने रेवोल्यूशनाइज किया है, क्योंकि जिस स्पीड से और जितनी एक्यूरेटली कंप्यूटर काम करता है वो हमारे समाज को, हमें और जहां भी हम रह रहे हैं, जिस देश में रह रहे हैं, उसको आगे बढ़ाने में बहुत काम आता है। ऑर्गेनाइजेशन की बात करें, बिजनेस की बात करें, कंप्यूटर के बगैर कोई भी ऐसा नहीं होगा। जो छोटे आपके होटल भी देखिए, वहां पर भी बिल्डिंग जो होगी आपके एक कंप्यूटर बेस्ड सिस्टम से आ रही होगी। तो इससे एक तो पेपर बचता है, पेपर तो आपका बचे ही रहा है क्योंकि सारी चीज जो है वो कंप्यूटर पे हो रही है, ऑनलाइन हो रही है। तो शुरुआत से अभी तक किस तरीके से ये चीज बढ़ी इसके बारे में हम बात करेंगे, उसे हम कहेंगे एवोल्यूशन ऑफ कंप्यूटर्स। तो पहले जब ये स्टार्ट हुआ तब केवल कैलकुलेशन के लिए था, जो आपके हाथ में आजकल कैलकुलेटर है, जो आपके मोबाइल पे भी है, तो ये जो कैलकुलेटर्स है उस तरीके से ये शुरुआत हुई थी। अगर हम कैलकुलेशन कर रहे हैं, किसी को हमने कैलकुलेशन का काम दिया, तो बहुत पॉसिबिलिटी थी कि काम स्लो भी हो रहा था और एरर भी हो सकते थे। तो कैलकुलेटिंग डिवाइसेस को बनाने के लिए तैयारी शुरू हुई। तो कैलकुलेटिंग डिवाइस पहले एबेकस, बड़ा हाई स्पीड कैलकुलेटिंग डिवाइस था ये। तो हम क्या करेंगे, जो शुरुआत की कैलकुलेटिंग डिवाइस थे, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि ये जो चीज आपके हाथ में स्टेट ऑफ the art है, जिसे आप हाथ या फिर फिंगर से मैनेज कर रहे हैं या वॉइस से मैनेज कर रहे हैं, इसकी शुरुआत कैसी हुई, कहां से शुरुआत हुई इसकी।
तो 3000 BC before Christ Mesopotamians, इन्होंने मेसोपोटामियंस ने एबेकस डिस्कवर किया, जो आपने देखा होगा बच्चों के आजकल टॉयज में आते हैं। तो इसमें क्या थे, आपके बीड्स थे, बीड्स, और ये रॉड्स थे आपके, और दो पार्ट थे इसमें, बीड्स और movable rods divided into two parts. ये दो पार्ट आप देख पा रहे हैं। तो जो गुणा है, भाग है, जोड़ है, एडिशन मल्टीप्लिकेशन है, यहां पर इन नंबर के हिसाब से होता था और उसकी पोजीशन के हिसाब से चीजें डिसाइड होती थी कि इसके गुना इसका इतना करेंगे तो कितना आएगा, ये इससे डिसाइड होता था। फिर चाइनीज लोगों ने इसको और डेवलप किया एबेकस को, और आज भी मैंने जैसे कहा कि चिल्ड्रन या बच्चों के टॉयज में आप इसको देखते हैं। तो इसमें अगर देखें तो हर एक रो, इसमें देखिए 1 3 5 2, हर एक जो रो है इसमें नंबरिंग है 0 से लेकर 9 तक की। तो हर एक रो में each row is thought of as a tens place, हर एक रो जो है टेंस प्लेस मानते हैं इसको, और राइट से लेफ्ट, मतलब राइट से लेफ्ट जो रो नंबर 1 है वो एक कॉलम रिप्रेजेंट करती है, सेकंड कॉलम रिप्रेजेंट करता है आपका टेंस प्लेस, थर्ड कॉलम आपका 100 प्लेस, और इस तरीके से वो आगे बढ़ता है। देखिए कितना बड़ा नंबर बन सकता है इसमें। जो स्टार्टिंग पोजीशन थी टॉप बीड्स की, जो 5 रिप्रेजेंट करती है, जो स्टार्टिंग वाली है, अगर आप देखें तो इसमें आप जो पहली 5 की रिप्रेजेंटेशन हो रहा है यहाँ पे, तो इसमें जो पहली आपकी रो थी, the starting position of the top beads जो 5 है, वो आप देखेंगे कि ऊपर की तरफ होंगी, और जो लोअर बीड्स है, जो एक है, वो आप नीचे करते हैं लोअर, जब ताकि स्टार्टिंग पोजीशन पे आप ला सके। तो ये देखिए, इसको अगर समझा जाए तो ये एक तरीका था कैसे कैलकुलेशन करेंगे और पुराने जमाने में किस तरीके से लोग कैलकुलेशन करते थे। फिर नेपियर लॉग्स और बोन्स आए। नेपियर लॉग्स आप यहां पर देख पा रहे हैं फिगर में, जो जॉन नेपियर साहब ने लॉगरिथम का आइडिया बड़ा डेवलप किया। अभी लॉग क्या चीज है जो आज हम हर जगह यूज करते हैं, हर जगह आपने log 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 10 log base e ये सुना है। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने ये रॉड्स थे, ये नंबरिंग रॉड्स थे, इसको उन्होंने कहा नेपियर बोन, जिससे मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन वो कर सकते थे। इसको इस तरीके से नंबर किया गया जो मल्टीप्लिकेशन हो सके कोई भी नंबर जो 2 से 9 के बीच में है। 10 बोन्स थे इसमें, 10 बोन्स, 0 से 9 तक डिजिट अगर आप देखें तो 0 से 9 तक लेके जैसे 10 बोन थे, अगर 0 से 9 आप उंगलियों पे गिने तो 10 बनते हैं। और वहां पर एक स्पेशल 11वां बोन भी था जो मल्टीप्लायर को रिप्रेजेंट करने के लिए था। तो अगर आप इसको देखें, इसको रखते थे यहाँ पर, इन बोन्स को लकड़ियां कह सकते हैं आप, इसको बोन्स कह रहे हैं। इसमें जो मल्टीप्लायर है उसके करस्पॉन्डिंग बोन्स को रखें बाएं हाथ बाएं साइड में, और जो बोन मल्टीप्लिकेंट के डिजिट है उसको राइट में रखें। और इस तरीके से आप किसी भी दो नंबर का प्रोडक्ट ऑब्टेन कर सकते थे या पता कर सकते थे। ये आप देख पा रहे हैं नेपियर लॉग्स। फिर पैस्कलाइन, अगर आप ये देखें, ये पैस्कलाइन, ब्लेज पैस्कल बड़े फेमस फ्रेंच मैथमेटिशियन थे, उन्होंने एक जोड़ने वाली मशीन बनाई 1642 में। इसमें आप देखें ये गियर्स बने हुए और नंबर्स को आसानी से ऐड किया जा सकता था। इसको पैस्कलाइन भी कहा गया, इस मशीन को पैस्कलाइन कहा गया। और ये एडिशन, जोड़ने और घटाने में कारगर थी। और साथ में जो कैरी होता है, जब जोड़ते हैं ना आप, तो कैरी भी आता है कभी कभी, तो उसकी कैपेबिलिटी भी थी। और ये वर्क जो इसका काम था वो क्लॉक प्रिंसिपल में था। इसमें होता क्या था, इसमें क्या चीज थी, काफी सारे इसमें नंबर व्हील थे जो नंबर 2 थे, जिनकी पोजीशन बिल्कुल यूनिक थी। और फिर इनके जो रोटेशन है वो बड़े कंट्रोल्ड होते थे। उस कंट्रोलिंग के कारण ही एडिशन और सब्ट्रैक्शन होता था, मूवमेंट, इसके व्हील्स के मूवमेंट में। फिर लेबनिट्ज कैलकुलेटर यहाँ आप देख पा रहे हैं। 1673 में गॉटफ्राइड लेबनिट्ज, ये एक जर्मन मैथमेटिशियन थे, उन्होंने क्या किया कि जो पास्कल साहब ने बनाया था वो उसमें एडिशन और सब्ट्रैक्शन था, इन्होंने इसको आगे बढ़ाया मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन के लिए। और मल्टीप्लिकेशन कैसे होता था, अगर बार बार एडिशन आप करेंगे, एक स्टेप सिलेंडर यहां पर आप देख पा रहे हैं, 9 टीथ थे उसमें अलग अलग लेंथ के, उस हिसाब से मल्टीप्लिकेशन भी होता था। फिर जैकवर्ड्स लूम, ये इसलिए हुआ कि जोसेफ जैकवर्ड साहब चाहते थे कि जो कपास कॉटन वीविंग प्रोसेस था उसको ऑटोमेटिक किया जाए, तो उन्होंने पंच कार्ड बनाए और फिर उस पंच कार्ड से उन्होंने जो लूम है, जो ये वीविंग प्रोसेस है, उसको कंट्रोल किया 1801 में। और सब चीजें प्रोग्राम द्वारा कंट्रोल थी। और ये जो चीज थी, देखिए ये हिस्टोरिक इन्वेंशन था कि ये क्या कहते हैं ना, आवश्यकता आविष्कार की जननी है। वो चाहते थे कि ये सब ऑटोमेट हो जाए और इस इन्वेंशन से स्टोर करना डेटा को और या इंफॉर्मेशन को और रिट्रीव करना, स्टोर करना, पहले स्टोर कर दें फिर उसको यूज कर लें, वो चीजें शुरुआत हुई यहाँ पर।
फिर डिफरेंस इंजन, और ये देखिए डिफरेंस इंजन, ये एनालिटिकल इंजन। अब ये साहब आए चार्ल्स बैबेज, इनका बहुत बड़ा नाम है कंप्यूटर में क्योंकि इनको ही फादर कहा जाता है। ये इंग्लिश मैथमेटिशियन थे। उन्होंने डिफरेंस मशीन 1822 में जो मैथमेटिकल फंक्शंस भी कैलकुलेट कर सकती थी, पॉलिनोमियल इवैल्यूएशन भी करती थी फाइनाइट डिफरेंस का, और थ्योरेटिकली ये भी प्रूव उन्होंने किया कि ये डिफरेंशियल इक्वेशन को भी सॉल्व कर सकते हैं। तो उसके बाद 1833 में ये एनालिटिकल इंजन, ये जो आप यहां देख पा रहे हैं एनालिटिकल इंजन, वो वाकई में एक लैंडमार्क बना मॉडर्न कंप्यूटर जो आपके हाथ में है आजकल, आपके लैपटॉप में है, आपके टेबल पे है। ये सारे के सारे जो चार अर्थमेटिक ऑपरेशन तो कर ही सकते थे, उसके अलावा इसमें एक सेंट्रल प्रोसेसर था, एक स्टोरेज की जगह थी और इनपुट आउटपुट डिवाइसेस। बस यही जो चीज है ये आज के कंप्यूटर की बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक्स है। जो स्टोर्ड इंफॉर्मेशन थे उनको भी मॉडिफाई किया जा सकता था। जो एनालिटिकल इंजन है वो बना नहीं कभी, लेकिन बैबेज ने एस्टैब्लिश किया ये प्रिंसिपल, जिसपे ये जो प्रिंसिपल आप देख पा रहे हैं, इस पे आज का कोई भी मॉडर्न कंप्यूटर उठाएं वो आधारित है। तो इसीलिए मैंने जैसे बताया आपको कि Charles Babbage father of modern computer माने जाते हैं इस इन्वेंशंस के कारण। मार्क 1 1944, अब ये 20वीं सदी में आ गए हम। प्रोफेसर साहब थे हॉवर्ड आइकन, इन्होंने IBM, बड़ी आज भी आप इसका नाम जानते हैं, आज भी ये प्रोडक्ट बनाती है, बड़ी जबरदस्त कंपनी है ये। तो उस समय भी ये इनका उतना ही नाम था। तो प्रोफेसर साहब ने इनके साथ कोलैबोरेशन करके एक इलेक्ट्रोमैकेनिकल कंप्यूटर बनाया, उसका नाम रखा मार्क 1, जो आप यहां देख पा रहे हैं, जो मल्टीप्लाई कर सकते थे दो 10 डिजिट के नंबर, 10 डिजिट के नंबर 5 सेकंड में। और ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल वहीं से लिया गया था जो बैबेज साहब के एनालिटिकल इंजन में उन्होंने बताया था। और ये पहला ऑपरेशनल काम करने वाला जनरल पर्पस कंप्यूटर था, जिसमें जो पहले से प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन थे उसको एग्जीक्यूट किया जा सकता था, चलाया जा सकता था ऑटोमेटिकली बगैर किसी इंसान के ह्यूमन इंटरवेंशन के। 1945 में जॉन वॉन न्यूमन, इन्होंने एक प्रपोजल दिया एक computer program, stored program computer का। इस कॉन्सेप्ट में क्या था, जो प्रोग्राम और डेटा है इसको स्टोर किया जाए एक मेमोरी यूनिट में, दोनों को एक साथ। तो उनका जो बेसिक आर्किटेक्चर था वो कुछ इस तरीके से था, इसे हम वॉन न्यूमन कंप्यूटर कह रहे हैं। फिर आगे हार्वर्ड वगैरह स्ट्रक्चर्स आए। तो ये प्रोसेसर है आपके पास, ये देखिए, और ये प्रोग्राम और डेटा। तो प्रोसेसर डील कर रहा है स्टोरेज, ये आपका कम्युनिकेशन चैनल है जिसको हम आगे चल के बसेस का भी नाम देंगे। इस आर्किटेक्चर के हिसाब से जो प्रोसेसर है वो जो मेमोरी में इंस्ट्रक्शन स्टोर्ड है उन पे काम करेगा, उनको एग्जीक्यूट करेगा, उनको चलाएगा। और क्योंकि एक कम्युनिकेशन चैनल है तो एक डेटा या इंस्ट्रक्शन एक बार में लिया जा सकता है। यानी कि किसी एक पर्टिकुलर टाइम पे या तो डेटा या इंस्ट्रक्शन लिया जा सकता है, फेच किया जा सकता है स्टोरेज यूनिट से, जिससे प्रोसेसर काम करेगा और उसका रिजल्ट देगा। तो इसका जो एग्जीक्यूशन था या एक जो रिजल्ट था वो सीक्वेंशियल मैनर में था। तो ये एक थोड़ा लिमिटेशन था वॉन न्यूमन कंप्यूटर का, और इसको कहा गया वॉन न्यूमन बॉटलनेक। इसको आप देखिए कितनी बड़ी बात थी ये, इस पे ध्यान मत दीजिएगा कि बॉटलनेक क्या था। ये यहां से यहां तक की बात देखिए कितनी जबरदस्त, कितनी बड़ी चीज इन्होंने बनाई, चाहे वो सिक्वेंशियली क्यों नहीं था। फिर एडवैक यानी कि electronic discrete variable automatic computer, ये पहला स्टोर्ड प्रोग्राम कंप्यूटर था, 1952 में बनाया गया। फिर जब इन्वेंशन हुआ पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर इनियैक, इसको बोलते हैं ई से, यह है electronic numerical integrator and calculator, 1946 में। उसके बाद जो पेस पकड़ी कंप्यूटर टेक्नोलॉजी ने, वो आज भी आप देख पा रहे हैं किस तरीके से चीजें आपके सामने आ रही हैं। तो अब हम जनरेशन की बात करते हैं, जो अलग अलग जनरेशन आई कंप्यूटर की। तो टेक्नोलॉजी जिस हिसाब से डेवलप हुई उस हिसाब से कंप्यूटर इंडस्ट्री की ग्रोथ हुई। हर एक फेज या जनरेशन जिसे हम कह रहे हैं उसमें जो भी सॉफ्टवेयर हार्डवेयर डेवलपमेंट्स हुए वो एक दूसरे से बड़े डिस्टिंक्ट थे, और उन्होंने कंप्यूटर को आगे बढ़ाने में और या उसकी परफॉर्मेंस को इंप्रूव करने में एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया। तो अलग अलग जो स्टेज है डेवलपमेंट के, इस हिसाब से 5 जनरेशन में इसको डिवाइड किया जा सकता है। पहला जनरेशन 1942 से 1955, जो पहले जनरेशन के कंप्यूटर थे उसमें स्टोर्ड प्रोग्राम का कॉन्सेप्ट था और उसमें वैक्यूम ट्यूब्स यूज होते थे। ये वैक्यूम ट्यूब क्या थे? बड़े बड़े डेलिकेट से ग्लास के डिवाइस थे और जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल को कंट्रोल भी कर सकते हैं और एम्पलीफाई भी कर सकते हैं। आज भी ये चीज आप देखेंगे तो इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट में यूज होती है।
इसमें बहुत सारे वैक्यूम ट्यूब्स लगते थे और ये उस समय में सबसे तेज कैलकुलेशन देता था। उस समय बड़े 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 कंप्यूटर, मतलब साइज के हिसाब से बहुत बड़े बड़े कंप्यूटर थे, बहुत सारी इलेक्ट्रिसिटी लगती थी और बहुत सारा इसमें हीट निकलती थी। यूनिवैक 1 ये पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था इस जनरेशन का, फर्स्ट जनरेशन का, और खासतौर पे बिजनेस एप्लीकेशन में बड़ा उसका उपयोग किया गया। तो जो पहले जनरेशन कंप्यूटर की बात करें तो उसमें जो सेलिएंट फीचर थे, इसमें पहले तो वैक्यूम ट्यूब यूज होता था, चाहे आप कंट्रोल करें या एम्पलीफाई करें, बढ़ाएं इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल को, और काफी ज्यादा स्पेस लेते थे, बड़े बड़े कंप्यूटर थे, इलेक्ट्रिसिटी बहुत ज्यादा कंज्यूम होती थी, गर्मी भी बहुत पैदा होती थी, और क्योंकि हार्डवेयर उस समय इतना ज्यादा डेवलप नहीं था तो अनरिलायबल थोड़ा सा, कभी बंद हो जाता था, कभी चल जाता था। कमर्शियल प्रोडक्शन इतना बड़ा थोड़ा सा मुश्किल हो गया इसको मतलब डेवलप करना। जैसे एक मोबाइल टेक्नोलॉजी बनती है उसके करोड़ों मोबाइल बन जाते हैं, अलग अलग देशों में बेच दिए जाते हैं, ऐसा नहीं हो पा रहा था, कॉस्टली था और मेंटेनेंस की बहुत जरूरत थी, क्योंकि ये देखिए यहाँ जो हार्डवेयर फेलियर वगैरह हो रहे थे। अच्छा, हीट बहुत ज्यादा प्रोड्यूस होती थी तो एयर कंडीशनिंग भी चाहिए आपको उस समय, और मशीन लैंग्वेज में प्रोग्रामिंग होती थी 0110 पे। उस समय असेंबली लैंग्वेज की शुरुआत हो गई थी, लेकिन मतलब जब ये एंड हुआ जनरेशन तब असेंबली लैंग्वेज स्टार्ट हो गई थी, लेकिन मशीन लैंग्वेज में जैसे ENIAC, EDVAC, UNIVAC, ये सारे मशीन लैंग्वेज पे कोडिंग होती थी। 27 टन का था ENIAC, उसका साइज था 8 बाय 100 बाय 3 फीट और 150 what power use करता था। आप सोचिए, अंदाजा लगाइए कितनी सारी चीजें जाती थी, लेकिन ये लैंडमार्क थे, ये वो चीजें थी जिन्होंने आज की चीजों को बनाया। सेकंड जनरेशन जो 1955 से लेकर 1964 तक चला है, 1964 तक। यहां पर आए ट्रांजिस्टर्स। ये एक सॉलिड स्टेट सेमीकंडक्टर डिवाइस होते हैं जिन्होंने वाकई में पहले तो इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री को पूरी तरीके से रेवोल्यूशनाइज किया, और क्योंकि कंप्यूटर तो बेसिकली इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट ही है तो उसको भी रेवोल्यूशनाइज किया गया। बड़े छोटे थे ये, बड़े रिलायबल थे, इलेक्ट्रिसिटी भी बहुत कम और हीट भी बहुत कम। इसके अलावा जो मैग्नेटिक मेमोरीज थी, मैग्नेटिक कोर की मेमोरी थी, जो मेमोरी अगर आप चीजें स्टोर करना चाहते हैं तो मेमोरी भी चाहिए, वो भी यहाँ इसी जनरेशन में बनी। इसमें बहुत छोटे छोटे आप फेराइट, ये मैग्नेटिक मटेरियल है, रिंग्स बने जिसको मैग्नेटाइज किया जा सकता था क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, ताकि बाइनरी 1 या 0 रिप्रेजेंट किया जा सके। और ये मैग्नेटिक कोर को प्राइमरी मेमोरी की तरह यूज किया गया। उसके बाद मैग्नेटिक डिस्क भी एग्जिस्टेंस में आए, उसको कहा गया सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस। इस सारे डेवलपमेंट, चाहे ट्रांजिस्टर की बात करें, मैग्नेटिक कोर मेमोरी की बात करें या मैग्नेटिक डिस्क स्टोरेज डिवाइसेस की बात करें, इसने कंप्यूटर को और पावरफुल और रिलायबल बना दिया।
इसके बाद ऑपरेटिंग सिस्टम की बात आई और फिर फोर्ट्रैन, कोबॉल, ये सारी प्रोग्राम, अल्गोल, ये सारी चीजें डेवलप हुई, ये सारी लैंग्वेज डेवलप हुई। अब कमर्शियल एप्लीकेशन क्योंकि अब रिलायबल हो गए, अफोर्डेबल हो गए थोड़े बहुत, तो इसका कमर्शियल एप्लीकेशन शुरू हुआ और बिजनेस इंडस्ट्री से यूज करने लगे, जैसे पेरोल हो गया, एम्प्लॉय मैनेजमेंट हो गया, इन्वेंट्री कंट्रोल हो गया। अगर एग्जांपल लें तो IBM 1401, IBM 1620, ये बड़े पॉपुलर हुआ करते थे इस जमाने में। अगर इसकी हम जरा सेलिएंट फीचर देखें जो हमने देखे, तो पहला तो ये है कि ट्रांजिस्टर बेस्ड टेक्नोलॉजी थी, छोटे हो गए, कम मतलब कीमती कम रहे, लेस एक्सपेंसिव रहे फर्स्ट जनरेशन से कंपेयर करें तो। इलेक्ट्रिसिटी कम लेने लगे और कम हीट जनरेट करने लगे। मैग्नेटिक कोर मेमोरीज और मैग्नेटिक डिस्क आए, इसको ये प्राइमरी हो गया, ये सेकेंडरी मेमोरी हो गया। पहला ऑपरेटिंग सिस्टम इस समय डेवलप किया गया और जो हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस हैं वो बनाई गई। पहले तो असेंबली लैंग्वेज, फिर high level language. Commercial production तो इसका शुरू किया, लेकिन थोड़ा सा अभी भी डिफिकल्टी तो थी और उनको भी इनको भी एयर कंडीशनिंग तो चाहिए थी, ये हमने देख ली। एक यूनिवैक 1108 भी था इसमें, 1108। फिर तीसरी जनरेशन की बात करते हैं, 1964, 1964 से 1975। तो 1964 जो इंटीग्रेटेड सर्किट्स थे, आईसी जिसे कहते हैं या चिप्स कहते हैं, इसने फिर रेवोल्यूशनाइज किया, क्योंकि पहले वैक्यूम ट्यूब्स, फिर ट्रांजिस्टर, अब आ गया आईसी तीसरी जनरेशन में। तो जो आईसी एक बहुत छोटा सिलिकॉन चिप या वेफर कह सकते हैं, और उसमें पहले प्यूरिफाइड आपके सिलिकॉन क्रिस्टल थे। इसमें आप बहुत सारे बहुत सारे ट्रांजिस्टर, कैपेसिटर, रेजिस्टर और बाकी सारी चीजें इलेक्ट्रॉनिक सर्किट पे लगा सकते थे। फिर एसएसआई जो स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन चिप थी, उसमें 10 ट्रांजिस्टर एक सिंगल चिप पे लगा सकते थे, और एमएसआई की बात करें तो 100 ट्रांजिस्टर एक चिप पे लगा सकते थे। तो मेमोरी बढ़ गई और जितने भी main frame computer, mini computer यहाँ पर आए इस जनरेशन में बनाना शुरू हुआ। जो ऑपरेटिंग सिस्टम थे, जो जिसकी शुरुआत हुई थी, वो मल्टीटास्किंग और मल्टी प्रोग्रामिंग हो गई। इसके बारे में हम जानेंगे, क्योंकि आईसीज ने और कंप्यूटर को रिलायबल, थोड़ा सा सस्ता और बहुत तेज बना दिया। तो कंप्यूटर अब एजुकेशन में, बिजनेसेस में और ऑफिसेस में भी दिखाई देने लगे। इंडस्ट्रियल और बिजनेस में तो आ ही गए थे। IBM 360 का नाम लें, ये बड़ा पॉपुलर थर्ड जनरेशन कंप्यूटर हुआ। तो इसके अगर सेलिएंट फीचर की बात करें तो यहाँ इंटीग्रेटेड आईसी सर्किट्स आ गए, कंप्यूटर छोटे हो गए, तेज हो गए, रिलायबल हो गए और पावर कंजम्पशन कम हो गया और हीट भी थोड़ी सी कम हो गई पिछले जनरेशन से आप बात करें तो। IBM 360, Honeywell 6000 series आई उस समय। फिर 1975 के ऊपर LSI हमने बात की थी, जो LSI और VLSI, SSI के बाद LSI और VLSI, large scale integration, फिर वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन।
इसमें आप 3 लाख ट्रांजिस्टर, 300,000 ट्रांजिस्टर एक चिप पे लगा सकते हैं। तो इसका मतलब पूरे सीपीयू का इंटीग्रेशन एक पूरे चिप पे 1971 में कर दिया गया और इसे कहा गया माइक्रो प्रोसेसर। यहां से शुरुआत हुई आपके चौथे जनरेशन। तो जो कंप्यूटर थे इस माइक्रो प्रोसेसर टेक्नोलॉजी पे बहुत फास्ट थे, प्रोसेसिंग बहुत फास्ट थी इसकी, और मेमोरी बड़ी, कंप्यूटर और पावरफुल हुए और ऑपरेटिंग सिस्टम एफिशिएंट हो गए। फिर micro programming, application software, databases, virtual memory, ये सारे कॉन्सेप्ट आए और इनका उपयोग भी शुरू हुआ। आज के कंप्यूटर इसी जनरेशन को बिलोंग करते हैं। अभी पोर्टेबल कंप्यूटर, अब अगर आप देखें थोड़ा साइज कम कर दिया गया, ज्यादा एक्यूरेट है, और जो मेमोरी साइज है वो तो आप सोच ही रहे हैं, पहले आप कहाँ एमबी में थे, आज टेराबाइट्स की बात करते हैं। और कमर्शियल प्रोडक्शन इसका बहुत आसान हो गया, तो लोग इसे अफोर्ड करने लगे। अब इस समय कंप्यूटर नेटवर्क्स की उत्पत्ति हुई। ये आज भी अब जो भी आप यूज करते हैं इसमें बैकग्राउंड में कंप्यूटर नेटवर्क का बहुत बड़ा रोल है। तो इसकी अगर फोर्थ जनरेशन कंप्यूटर की बात करें, सेलिएंट फीचर क्या थे, तो इंटीग्रेटेड सर्किट जिसमें LSI और VLSI technology use हुई, माइक्रो प्रोसेसर बनाए गए, पोर्टेबल कंप्यूटर बन गए, नेटवर्किंग और डेटा कम्युनिकेशन ये पॉपुलर हो गया, लोग इसे जानने लगे, लोग इसे यूज करने लगे, और अलग अलग तरीके की सेकेंडरी मेमोरी जिसमें और कैपेसिटी बढ़ गई और फास्टर एक्सेस हो गया, ये बनाई गई, काफी रिलायबल हो गया, पावरफुल हो गया और साइज भी इसका छोटा हो गया, पावर कंजम्पशन काफी कम हो गया, हीट बहुत कम होने लगी, वरना पहले बगैर एयर कंडीशनिंग के कोई भी कंप्यूटर लैब नहीं होती थी, अब ऐसा कम, प्रोडक्शन कॉस्ट भी कम हो गई इसकी। फिर आए फिफ्थ जनरेशन, ये अभी भी जो चल रहा है स्टिल डेवलपमेंट में है। इसमें AI है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, यानी कि आप चाहते हैं या हम चाह रहे हैं कि कंप्यूटर कंप्यूटर की तरह काम कर रहा है, ये हमारी तरह काम करे। क्यों? क्योंकि हम जो सोचते हैं, हम डिसीजन लेते हैं, हमारे पास एक्सपीरियंस है, वो सारी चीजें कंप्यूटर पे आनी चाहिए। तो जो पैरेलल प्रोसेसिंग है कि एक साथ बहुत सारे प्रोसेसर आपने लगा दिए, सुपर कंडक्टिविटी, ये सारी चीजें, और जो ह्यूमन लैंग्वेजेस का रिस्पॉन्स कंप्यूटर देता है, सिस्टम देता है, ताकि वो नॉलेज एनहांस कर सके अपनी और फिर उस नॉलेज को लेके आगे के एक्शन करे। तो आपने देखा होगा कार बन गई, गूगल ने कार बना दी ऑटोमेटिक चलने वाली, इसमें किसी ह्यूमन का इंटरवेंशन नहीं है। वॉइस रिकग्निशन हो गया, वॉइस रिकग्निशन आप खुद ही देख रहे हैं कि आप अपना, अगर आपके पास एप्पल मोबाइल हो तो आप सीरी से बोलेंगे, सीरी आपको काफी चीजें बता देगी। अगर आप एंड्रॉइड पे हैं तो गूगल पे बोलिए, गूगल की बहुत सारी चीजें आपके सामने आ जाएंगी। तो parallel processing, super conductivity, artificial intelligence, ये सब चल रहा है और भविष्य में आप कंप्यूटर को आपकी तरह देखेंगे, बिहेव करते रहे हुए और बात करते हुए।
तो आज की बात हम यहीं तक रखते हैं, जनरेशन तक, और हम डिस्कस करेंगे अगली चीज नेक्स्ट डिस्कशन में। तो हमने अलग अलग फेजेस या जनरेशन की बात की। अब कंप्यूटर में हम डेटा और इंफॉर्मेशन देख रहे हैं, डेटा और इंफॉर्मेशन। अब कंप्यूटर की बात तो हम कर चुके हैं, कंप्यूटर क्या है। मैंने जैसे बताया कि अगर आपके हाथ में जो मोबाइल होगा, अगर स्मार्टफोन होगा, तो वो भी एक कंप्यूटर की तरह ही है। ये एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जिसमें आप कुछ इनपुट देते हैं और आप कुछ आउटपुट चाहते हैं। जैसे मैं एग्जांपल दूं, आप 2 + 3 देना चाहते हैं, वैसे तो एक कैलकुलेटर है लेकिन एक एग्जांपल दे रहा हूँ। 2 + 3 चाहते हैं आप, 5 आए। तो केवल यही काम नहीं, ये एक बहुत बेसिक चीज मैंने बताई। इसके अलावा चाहे आप डेटा को स्टोर करना चाहते हैं, वेदर फोरकास्ट करना चाहते हैं, एयरलाइन बुकिंग या जो भी बुकिंग आप कराना चाहते हैं, वो सारी चीज होती है। साथ में आप एंटरटेनमेंट भी कर सकते हैं। तो डेटा क्या है और इंफॉर्मेशन क्या है? कोई भी जो फैक्ट और फिगर आपके हैं वो आप कलेक्ट करते हैं। जैसे आपने कहा 134 + 9 राजू सी, ये अलग अलग आपने कर दिया कि आपने सबके नाम कर दिए, सबके एजेस कर दिए, इस तरीके से क्या उनको ग्रेड मिला, इस तरीके से कर दिया। अब यहां पर आपने रॉ डेटा कलेक्ट किया। इंफॉर्मेशन क्या होता है? इसी रॉ डेटा को अगर आप मीनिंगफुल बना दें, यानी इन रॉ मटेरियल को यूज करके इसको मीनिंगफुल बना दें। जैसे इसी को मैं अगर पढ़ूं, Raju is 9 years old, इस ये जो डेटा आपने लिया इसी में अगर राजू is 9 year old कहा जाए तो यहां पर इस डेटा, ये जो डेटा आपके पास आया है इसकी एक मीनिंग आ गई। ये इंफॉर्मेशन जो आया है ये कुछ आपको मीनिंग देने लगा, आपको कुछ कन्वे करने लगा। तो इसे हम कहते हैं डेटा को जब हम इंफॉर्मेशन में बदलते हैं तो इसको हम कहेंगे डेटा प्रोसेसिंग। क्या कहेंगे? Data processing. Computer के जो अलग अलग पार्ट्स है या कंपोनेंट्स है, जो फंक्शनल कंपोनेंट्स है, इसका मतलब वो कुछ फंक्शन करेंगे, कुछ काम करेंगे। ये कंप्यूटर के अलग अलग कंपोनेंट होते हैं। तो कंप्यूटर दो भाग में डिवाइडेड होता है मेनली, एक हार्डवेयर एक सॉफ्टवेयर, जिसको आप टच कर सकते हैं, देख सकते हैं, जैसे मदरबोर्ड है, मेमोरी डिवाइसेस है, मॉनिटर है, कीबोर्ड है, ये सारे के सारे आपके फिजिकल कंपोनेंट्स होते हैं जिनको आप छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। जबकि जो सॉफ्टवेयर है वो प्रोग्राम और इंस्ट्रक्शन होते हैं, चाहे वो मशीन लैंग्वेज में हो, असेंबली लैंग्वेज में हो या फिर हाई लेवल लैंग्वेज में हो, जैसे सी, सी शार्प, जावा। ये दोनों ही हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर ये कंप्यूटर सिस्टम को फंक्शन करने में, कंप्यूटर सिस्टम को डिजायर्ड आउटपुट देने में दोनों का रोल है। तो अलग अलग जो कंपोनेंट्स हैं उनके बारे में देखें।
सारे के सारे जो काम होते हैं कंप्यूटर को दिए जाते हैं वो आईपीओ साइकिल बनाते हैं, यानी कि आप इनपुट देंगे, कोई प्रोसेसिंग होगी और आपको कुछ आउटपुट मिलेगा। यानी कि आप कोई प्रोसेसिंग यूनिट होगी, उसमें आप डेटा दे रहे हैं और डेटा से डेटा ही मिल रहा है या डेटा से आपको इंफॉर्मेशन मिल रही है। मेमोरी यूनिट क्या होता है, जो इस डेटा और इंस्ट्रक्शन को रखेगी, स्टोर रखेगी किसी आगे के काम के लिए या उस समय के काम के लिए। तो अगर इसको बड़े तौर पे देखा जाए तो फंक्शनल कंपोनेंट को हम इस तरीके से डिवाइड कर सकते हैं कि ये आपकी इनपुट यूनिट होगी। हम अलग अलग बात करेंगे अभी। इनपुट यूनिट में जैसे अभी माउस हो गया आपका, कीबोर्ड हो गया, ऐसी मेमोरी हो गया आपकी, एसडी ड्राइव हो गई या फिर एचडी ड्राइव हो गई, जो भी आप ड्राइव बोले, चाहे वो इलेक्ट्रोमैकेनिकल हो चाहे वो सेमीकंडक्टर ड्राइव हो, जैसे एसएसडी आजकल आ गई है, तो ये सारी मेमोरी हो गई आपकी। आप पेनड्राइव लगाते हो वो भी मेमोरी का काम करती है। ऐसी आपका आउटपुट यूनिट है, यानी कि आप किसी डिस्प्ले में देखते हैं, किसी स्क्रीन में, छोटे स्क्रीन में, बड़े स्क्रीन में, किसी वॉल माउंटेड स्क्रीन में देखेंगे, इसके बीच में जो काम हो रहा है वो है ALU, यानी कि आपका CPU है, CPU में ALU होता है। CPU एक प्रोसेसिंग यूनिट है, उसके अंदर अगर आप, जो मैंने बताया कि अगर आपको अरिथमेटिक और लॉजिक का काम करना है तो ALU है। साथ में रजिस्टर्स है जहां पर डेटा आएगा, इस डेटा, ये जो रजिस्टर है इस पे जो डेटा आता है, इसी पे डेटा आता है और इसी पे प्रोसेसिंग होती है। जैसे रजिस्टर, जैसे मैं कहूँ ऐड ए, मशीन लैंग्वेज में लिख रहा हूँ ऐड ए कॉमा बी, तो एक्यूमुलेटर में जो डेटा होगा वो बी के डेटा से ऐड हो जाएगा और फिर स्टोर हो जाएगा एक्यूमुलेटर में। ये अभी थोड़ा आगे की बात है आपके लिए। ऐसी कंट्रोल यूनिट होता है, जैसे अगर आपको कोई बोले, जैसे आपकी माता जी सुबह आती होंगी और बोलती होंगी बेटा उठो, तो आप सो रहे हैं और किसी कंट्रोल यूनिट ने आपको कहा कि उठिए, तो आप उठ गए। बेटा स्कूल जाओ, तो कंट्रोल यूनिट ने कहा कि स्कूल जाओ, तो आप चले गए। ऐसे अगर आप किसी के हिसाब से चलते हैं तो कंट्रोल यूनिट वो वाला काम करती है। तो कंट्रोल यूनिट के बगैर ये सब चीजें नहीं चलेंगी, कंट्रोलिंग बहुत जरूरी है। तो इनपुट यूनिट की बात जैसे मैंने आपको कही कि वहां से आप इनपुट देते हैं, यानी कि आपसे इनपुट लेंगे, इसको बाइनरी लैंग्वेज में चेंज करेंगे ताकि कंप्यूटर इससे समझ सके। कंप्यूटर केवल 1 और 0 0 1 ही समझता है, ऑन ऑफ बाइनरी वैल्यू समझता है। बाइनरी मतलब होता है बाइनरी, बाई मतलब दो, एरी 0 या 1। तो जो कॉमन इनपुट डिवाइसेस है उसमें कीबोर्ड है, माउस है, जॉयस्टिक है, स्कैनर्स है, ये सारे के सारे इनपुट डिवाइसेस है। अब बीच में आता है आपका central processing unit. Central processing unit को आप कह सकते हैं कि ये ब्रेन है कंप्यूटर का। तो सीपीयू जो होता है वो सारा कंट्रोलिंग इसी के पास है। बहुत छोटा होता है ये, अगर आप देखें जो ब्रेन होता है हमारे दिमाग में भी देखिए, हमारा शरीर कितना बड़ा होता है, दिमाग कितना छोटा होता है, कुछ ग्राम्स में होता है वो। तो इसको हम सीपीयू के अंदर आप देखिए माइक्रो प्रोसेसर होता है जो प्रोसेसिंग करता है। ये इंस्ट्रक्शन को फेच करे, इंस्ट्रक्शन मतलब जो भी इंस्ट्रक्शन दी जा रही है, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया था 2 + 3, ये इंस्ट्रक्शन मिली इसको, वो इसको लेगा, इंटरप्रेट करेगा, इसके हिसाब से जो जो डेटा उठाना है वो उठाएगा और उसके बाद आपको कंप्यूटेशन करके चीजों को आउटपुट डिवाइस पे दिखाएगा। तो सीपीयू के तीन मेन जो कंपोनेंट्स हैं अलग अलग फंक्शन करने के लिए, एक तो ALU है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, एक कंट्रोल यूनिट है और साथ में मेमोरी रजिस्टर्स है। तो इसमें भी मेमोरी होती है इनबिल्ट। ऐसी ALU में क्या होगा, ALU जो आपके मैथमेटिकल कैलकुलेशन है या लॉजिकल डिसीजंस जो लेनी है, जैसे एडिशन है, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और लॉजिकल भी, जैसे एंड और एक्सॉर, ये सारे ऑपरेशन आपके ये ALU करता है। कंट्रोल यूनिट का काम क्या है? अब कोऑर्डिनेशन भी तो है। मान लीजिए आपने कोई इवेंट ऑर्गेनाइज किया, कोई किसी समय आ रहा है, कोई किसी समय आ रहा है, है ना। आपने कहा 7:30 का टाइम है, मैं एक इवेंट कर रहा हूँ। तो कंट्रोल यूनिट का काम क्या होता है कि सबको समय पे लाया जाए, सबको बिठाया जाए, सबको एक तरीके से रखा जाए सामान्य तरीके से, और फिर उसके बाद जो VIPs आए उनको ट्रीटमेंट अलग से दिया जाए, भोजन का प्रबंध अच्छे से किया जाए। तो कौन कर रहा है ये कंट्रोलिंग हुई, कंट्रोल यूनिट करता है, राइट। तो सारी चीजों का कंट्रोल इनके पास है। कब कब कुछ करना है कंट्रोल जाएगा, कब कुछ नहीं करना है कंट्रोल जाएगा। ऐसे आपके पास मेमोरी रजिस्टर्स होते हैं। मेमोरी रजिस्टर ये होते हैं CPU के अंदर जो टेम्पररी मेमोरी यूनिट होती है। अब ये रजिस्टर्स इसलिए होते हैं क्योंकि ये फ्लिप फ्लॉप से बने होते हैं। फ्लिप फ्लॉप जो होता है एक ऐसा डिवाइस है जो 0 या 1 अपने पास रख सकता है, स्टोर कर सकता है। अगर हम इस फ्लिप फ्लॉप, जैसे आप 8 फ्लिप फ्लॉप लगा दें तो रजिस्टर बन जाता है। रजिस्टर जो होता है वो 16 बिट का, जैसे आप 16, जैसे मैंने 8 बिट बताया ना अभी आपको, ये 1 बिट है, ऐसे 0 1 1 0 1 ऐसे करूँ तो ये 5 बिट का हो जाएगा। वैसे 5 बिट का होता नहीं, 2 की पावर में चलता है। तो 16 बिट, 32 बिट, 64 बिट, ये सारे 2 की पावर में चलते हैं। और हर एक जो रजिस्टर है उसका कुछ ना कुछ काम होता है। जैसे मैंने आपको बताया था एक्यूमुलेटर, एक्यूमुलेटर का मतलब होता है सारे ऑपरेशन इसी पे होंगे और इसी पे स्टोर हो जाएंगे। तो स्टोर करना डेटा को, इंस्ट्रक्शन को स्टोर करना या एड्रेस लोकेशन, क्योंकि मेमोरी में जो चीज रखी हुई है वो जब लाएंगे आप तो इसका इसी जगह पे इस मेमोरी का लोकेशन भी आपको चाहिए होगा, एड्रेस भी चाहिए होगा। फिर जब डेटा वापस रखना चाहेंगे तो उसका जहां पर रखना है उसका भी लोकेशन चाहिए होगा। तो एड्रेस स्टोर करने का ये सारी चीजें जो हो रही है मेमोरी रजिस्टर, इसको अलग अलग मेमोरी रजिस्टर्स होते हैं। जैसे किसी में 4 होते हैं, किसी में 8 होते हैं, किसी में इससे ज्यादा होते हैं। अलग अलग जो माइक्रो प्रोसेसर्स हैं उनके अलग अलग नंबर ऑफ रजिस्टर्स होते हैं। तो जो असेंबली लैंग्वेज प्रोग्रामर है वो खासतौर पे इसी पे काम करते हैं, मेमोरी रजिस्टर्स पे डायरेक्टली। जैसे मैंने एक्यूमुलेटर बताया आपको, ये मेन रजिस्टर होता है इसका, और ये जैसे 2 को 3 में ऐड करना है तो 2 को आपको एक्यूमुलेटर में रखना ही पड़ेगा, तब 3 से ऐड करेंगे, फिर एक्यूमुलेटर में 5 आ जाएगा। तो ये काम एक्यूमुलेटर करता है, जिसे हम ACC कह रहे हैं यहाँ पे। मेमोरी, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अलग अलग तरह की मेमोरी है, प्राइमरी मेमोरी है, सेकेंडरी मेमोरी है और फ्लैश मेमोरी है, ऐसे अलग अलग तरीके की मेमोरी है। मेमोरी किस लिए चाहिए आपको? अब डेटा स्टोर करना है, डेटा रिट्रीव करना है, मतलब चीजें रखनी है और पावर ऑन हो जाए ऑफ हो जाए तब भी आप चाहते हैं कि उनको रखा जाए और वो हमेशा रहे आपके साथ विद्यमान जब तक वो डिवाइस ठीक से काम कर रही है, मेमोरी काम कर रही है। तो जो इंटरनल मेमोरी है इसे हम कहते हैं प्राइमरी मेमोरी, इसे मेन मेमोरी कहते हैं। जब तक आपका काम चल रहा है इसमें डेटा रहेगा, जैसे ही आपने स्विच ऑफ कर दिया इसका डेटा चला जाएगा। इसको हम रैंडम एक्सेस मेमोरी भी कहते हैं। सारी चीजें जब तक रैंडम मेमोरी में नहीं आएगी, रैंडम एक्सेस मेमोरी में नहीं आएगी, सीपीयू इस पर काम नहीं करेगा। सीपीयू को केवल ये रैम पता है। अब इसके बीच में क्या है, आपकी कैश मेमोरीज भी आ गई है, कैश मेमोरीज भी आ गई है जो एक तरीके से याद रखने का काम करती है कि अभी आपने क्या डील किया, रैम से आपने क्या क्या लिया। तो जो बार बार रैम से जाने में थोड़ा सा, क्योंकि सीपीयू की स्पीड बहुत तेज होती है, रैम की स्पीड इसके मुकाबले सीपीयू से बहुत कम होती है। और अगर आप एक्सटर्नल डिवाइस देखें जैसे हार्ड ड्राइव है, एसएसडी ड्राइव है, उनकी तो बहुत ही कम होती है। तो इसके सापेक्ष वैसे अगर देखा जाए तो उनकी स्पीड बहुत है, सीपीयू बहुत फास्ट होता है। तो कैश मेमोरी बीच में होती है, तो रैम में डेटा जब तक नहीं आएगा, जब तक चीजें नहीं आएगी, सीपीयू उस पर नहीं समझ पाएगा। सीपीयू को रैम से ही इंटरेस्ट है, तो रैम में आपका डेटा आता है, लेकिन ये वोलेटाइल है। इसी तरीके से आपके पास नॉन वोलेटाइल्स भी है, जैसे आप पेन ड्राइव लगाते हैं, डेटा स्टोर करते हैं, पेन ड्राइव निकाल लेते हैं, ये आपका नॉन वोलेटाइल है, यानी कि एक बार आप पावर ऑफ भी कर देंगे तो भी डेटा इसमें रहेगा। इसी तरीके से हार्ड डिस्क है, कॉम्पैक्ट डिस्क है, सीडी में डेटा रख देंगे तो हमेशा के लिए रहेगा आपके पास। अब आपका है आउटपुट यूनिट। अब आप ह्यूमन बीइंग है, आपको कुछ चीज दिखनी चाहिए तभी आप अप्रिशिएट कर पाएंगे, तो चाहे आप मॉनिटर पे देखें, चाहे प्रिंटर पे देखें या प्लॉटर पे देखें, ये सारे आपके आउटपुट डिवाइसेस में आते हैं। फिर जो फंक्शनल कंपोनेंट के बीच में इंटरकनेक्शन है, आप देखिए आपने यहां से फोन उठाया, चलिए पुरानी बात करता हूं, यहां से फोन उठाया, क्रेडल उठाया फोन का, या किसी से बात की, तो बीच में वायर होना चाहिए। आजकल क्या करते हैं, फोन उठाते हैं, यहां से बात करते हैं, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होती हैं आपकी, तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से बात करते हैं आप, है ना। तो ये जो दोनों चीजें मैं आपको बता रहा हूँ, ये इंटरकनेक्शन। कंप्यूटर में क्या होता है, कंप्यूटर के अंदर आपका बसेस होती है, बस कुछ भी नहीं होता है, इस बस को बिल्कुल कंफ्यूज ना हो, बस केवल वायर होती है, बसेस are only wire. तो एक जगह से दूसरी जगह वायर, अच्छा अब आप कह रहे हैं कंट्रोल यूनिट होता है, कंट्रोल यूनिट कैसे सिग्नल भेजेगा किसी को, वायर होंगी। अब डेटा कैसे आएगा प्रोसेसर के पास, वायर से आएगा। ये सारी जो वायर्स हैं वो आपकी बसेस कहती है। तो हमारे पास अलग अलग टाइप के बसेस होंगी उसके अंदर, जो वायर आप देखते हैं, अगर आप फिजिकली खोलें तो आपको जो वायर दिख रही होंगी वही बसेस होती है। एक एड्रेस बस है, कोई डेटाबेस है, कुछ कंट्रोल बस है। कुछ बस क्या होती है कि आपके चिप पे ही लगी होंगी, ऐसे लाइन दिखाई देगी आपको, कुछ वायर आपको यूं लटकती हुई दिखाई देंगी जिनको आप हाथ लगा सकते हैं। तो कुछ आपकी एम्बेडेड है, कुछ आपकी बाहर वायर है। तो किस तरीके से होता है, ये आपकी बसेस है, यहाँ पर आपका इनपुट डिवाइस है, या आउटपुट डिवाइस है, यहाँ पर कंट्रोलिंग है। कंट्रोलिंग का मतलब एक कंट्रोलर जरूर होता है, ध्यान दीजिएगा कभी भी कोई चीज लगाते हैं, जैसे आपने आपका डिवाइस ड्राइवर आप लगाएंगे या कुछ और लगाएंगे, जब पहली बार पेन ड्राइव लगाएंगे तो आपका सिस्टम उसे समझता है, उसको जानता है, उसको सिस्टम में डालता है। तो डिवाइस ड्राइवर बीच में होते हैं। तो ये सब कंट्रोलर ड्राइवर जरूरी होते हैं ताकि कंप्यूटर इसके साथ समझ सके। क्योंकि आप जो चीज दे रहे हैं, मान लीजिए आपने कीबोर्ड से ए दबाया, ए तो कंप्यूटर नहीं समझता, वो तो ए का एक एस्की नंबर लेगा, मान लीजिए 65 लेगा। ये एस्की नंबर जो होगा वो नंबर 1001 में जाएगा। तो इसको चेंज करने के लिए कीबोर्ड या माउस के बीच और आपके सिस्टम या ऑपरेटिंग सिस्टम के बीच में कोई ना कोई डिवाइस ड्राइवर का प्रोग्राम होगा जो इसको इस 101 में देगा। तो 101 ही तो समझता है कंप्यूटर। तो अगर आप इसकी बात करें, CPU, ALU, CU, register और ये मेन मेमोरी, इसके बीच में एक सिस्टम बस है या बस है, वो इनसे इंटरेक्ट करते हैं। यहाँ से डेटा आता है, इस तरीके से आता है और सब चीजें कंट्रोलिंग के कारण होती है। इसे कॉमन बस आर्किटेक्चर कहते हैं। तो एड्रेस बस क्या करेगा, एड्रेस लोकेशन ले जाएगा डेटा और इंस्ट्रक्शन का। डेटाबेस क्या करेगा, एक कंपोनेंट है दूसरे कंपोनेंट में आपका सिग्नल्स ले जाएगा, डेटा ले जाएगा। तो जो आपने फिगर में देखा किस तरीके से कहां से क्या चीज हो रही है। और फिर आपका कंट्रोलर सर्किट होता है बीच में। जो कंट्रोलर सर्किट जैसे मैंने आपको बताया, जितने भी इनपुट आउटपुट डिवाइसेस हैं जब लगाए जाएंगे तो बीच में कुछ ना कुछ होना चाहिए जो कन्वर्जन का काम कर सके, समझने का काम कर सके और उसको संभालने का काम कर सके। अब बूटिंग, आपके पास लैपटॉप है या आपके पास मोबाइल है, उसको जरा ऑन करिए, अगर ऑफ हो तो ऑन करिए। जब वो ऑन होता है तो उस प्रोसेस को, जब वो ऑन होता है तो थोड़ा समय लगता है। आप बोलते हैं कि एकदम से क्यों नहीं ऑन हो जाता, कुछ चीजें करता है बैकग्राउंड में। तो वो ऑन होते समय जो पीछे चीजें बैकग्राउंड में हो रही है, इसे ही हम बूटिंग कहते हैं। इसे ही हम बूटिंग कहते हैं। जब कंप्यूटर को स्विच ऑन करेंगे तो आपका ऑलरेडी एक रोम, रीड ओनली मेमोरी में एक प्रोग्राम होता है। आप देखें, आपका कंप्यूटर जैसे ऑन होगा तो आपके इसमें HP दिखाई देगा, आपका दोस्त जैसे चालू करेगा उसमें IBM दिखाई देगा, कोई और चालू करेगा उसको एप्पल दिखाई देगा। तो ये कहां से आ रहा है? ये जो बूटिंग का काम हो रहा है, उसको जो आपको सामने दिखाई दे रहा है, आप बोलते हैं सब में HP क्यों नहीं दिखाई देता या सब में एक जैसा क्यों नहीं दिखाई देता, क्योंकि सबके रोम में प्रोग्राम्ड है। तो इसे हम बूटिंग कहते हैं। तो CPU सबसे पहले क्या करता है, एक जंप इंस्ट्रक्शन चलाता है बायोस के लिए। बायोस का मतलब होता है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। ये बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम चालू होता है, शुरुआत होता है। तो क्या होता है, पहले सेल्फ डायग्नोस्टिक टेस्ट शुरू होता है। कैसे मतलब, मान लीजिए आपने जब स्विच ऑफ किया, कुछ पावर सर्ज हो गई, आपकी रैम खराब हो गई। मान लीजिए आपका CPU का फैन काम करना बंद गया, या उस CPU के फैन में आपके घर में आपका भतीजा है, उसने एक लकड़ी फंसा दी। अब जब लकड़ी फंसा दी तो फैन नहीं चल रहा है। अब जब तक फैन नहीं चलेगा तब तक काम नहीं बनेगा। कितनी हीट प्रोड्यूस करता है तो बाहर जानी है। तो पहले ही एकदम से वो बीप आएगी अलग अलग, एक बीप, दो बीप, तीन बीप, छह, जैसे 6 बीप आती है तो बोलते हैं रैम खराब है। ऐसे अलग अलग बीप के हिसाब से आपको पता चल जाएगा क्या चीज खराब है। अगर कोई चीज खराब नहीं है तो ये power on self test POST बता देगा कि सब कुछ ठीक है। ये खुद का चेकिंग होती है कि देखिए कुछ गड़बड़ तो नहीं हो रहा है। उसके बाद ये जो टेस्ट है पावर ऑन सेल्फ टेस्ट, ये क्या करेगा, पहले वीडियो पे जाएगा, हार्डवेयर पे जाएगा, अलग अलग हार्डवेयर के पार्ट चेक करेगा, और उसके बाद जो बायोस है वो लोकेट करेगा बूटेबल ड्राइव। देखिए साहब, अब तो हमको बूट होना है, यानी ऑपरेटिंग सिस्टम को लाना है, तो बूट सेक्टर पे जाएगा कि हाँ जी ये ऑपरेटिंग सिस्टम है, चलो चालू हो जाओ भाई।
तो उसके बाद ये बूटस्ट्रैप लोडर प्रोग्राम आता है, जो बूट सेक्टर जहां पर भी है उससे ऑपरेटिंग सिस्टम लोड होता है वहां से। बूट सेक्टर आपका हार्ड ड्राइव में होता है, तो अगर यदि आपका बूट सेक्टर हार्ड ड्राइव में है, मैं ये कह रहा हूं कि बूट सेक्टर हार्ड ड्राइव में अगर है, वो आपके रोम में भी हो सकता है। जैसे पहले क्या होता था कि केवल एक फ्लॉपी ड्राइव से जो कि 1.44 MB की हुआ करती थी, उसी में आपका ऑपरेटिंग सिस्टम था, उसी से सिस्टम चालू हो जाता। बूट सेक्टर अगर आपका हार्ड ड्राइव में है तो उसे हम कहते हैं MBR, master boot record. वो देखता है कि उसकी पार्टीशनिंग क्या है, कि कहाँ से ऑन होना है, कैसे एग्जीक्यूट होना है, पार्टीशन कौन सा खोलना है। तो ये जो है बूटिंग का पूरा प्रोसेस है। तो बूटिंग प्रोसेस वार्म भी हो सकता है, कोल्ड भी हो सकता है। तो कोल्ड और वार्म बूटिंग का मतलब क्या होता है, जब सिस्टम स्टार्ट होगा पहले जैसे आप उसको स्विच ऑन करेंगे तो आप उसे कहेंगे कोल्ड बूटिंग या हार्ड बूटिंग। जब यूजर प्रेस करेगा पावर बटन तो इंस्ट्रक्शन रोम से लिए जाएंगे ताकि बूटिंग प्रोसेस स्टार्ट हो सके। अब वार्म बूटिंग क्या है, जब सिस्टम रीस्टार्ट होता है या फिर आप रीसेट बटन प्रेस करें, देखिए यहां पर आप स्विच ऑन कर रहे हैं, यहां पर रीसेट बटन या रीस्टार्ट कर रहे हैं, तो इसे हम कहते हैं वार्म बूटिंग या सॉफ्ट बूटिंग। यहां पर क्या होता है, जब आप रीस्टार्ट करते हैं तो वो इनिशियल स्टेट से स्टार्ट नहीं होता, बिल्कुल शुरुआत से स्टार्ट नहीं होता। यहां पर क्या होता है कि जो डायग्नोस्टिक टेस्ट एक बार हो चुके हैं वो दोबारा कैरी आउट नहीं होते, वो दोबारा नहीं किए जाते। तो कुछ यहाँ पर आपका चांसेस जरूर होते हैं डेटा लॉस के या सिस्टम डैमेज के। तो data might not have been stored properly, अगर आपने ठीक से नहीं किया तो यहाँ देख सकते हैं आपकी चीजें। अगर आपने कोल्ड बूटिंग की, जैसे आपने proper switch on switch off करेंगे तो चीजें प्रॉपर तरीके से एक बाय एक बंद होगी। और वो सब चलता है स्टैक पे। स्टैक में जो सबसे पहले प्रोग्राम आया होगा, जो सबसे लास्ट आपने प्रोग्राम चालू किया होगा सबसे पहले बंद होगा। इस तरीके स्टैक में एक एक करके चीजें एक एक करके बंद होती है। तो क्लासिफिकेशन अगर कंप्यूटर की बात की जाए तो जो भी टेक्नोलॉजी के हिसाब से इनको डिवाइड किया गया है, डिजिटल है, एनालॉग और हाइब्रिड है। डिजिटल का मतलब क्या होता है, अगर डेटा को केवल डिस्क्रीट फॉर्म में रीड किया जाता है, यानी अगर जीरोस और वन में बाइनरी में ही रिप्रेजेंट होना है हर चीज को, लेटर को हो, सिंबल कोई भी चीज हो, वो बाइनरी में ही रिप्रेजेंट होगी। इसे हम कहते हैं जो वन या जीरो, तो प्रेजेंस और एब्सेंस, करंट या वोल्टेज का। तो यहाँ पर आपका सारा का सारा डिजिटल कंप्यूटिंग या डिजिटल कंप्यूटर कहते हैं। डिजिटल कंप्यूटर आपके इंडस्ट्रियल, बिजनेस, साइंटिफिक एप्लीकेशन में यूज होते हैं, और जहां पर बहुत ज्यादा वॉल्यूम डेटा प्रोसेसिंग हो रही होती है वहां पर डिजिटल कंप्यूटर का बड़ा रोल है। अब एनालॉग कंप्यूटर क्या होता है, यहाँ पर क्या होता है, जैसे आपका प्रेशर है, मोशन है, कोई इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी है, ये कंटिन्यूअस चेंज हो रही है, इसका आपको कोई डिस्क्रीट फॉर्म नहीं मिल सकता, जैसे 1 और 0 के फॉर्म में नहीं मिल सकता। तो यहाँ पर क्या होगा, ये कंप्यूटर मेजर करेगा इन क्वांटिटीज को जो चेंज हो रही है, जैसे करंट हो गया, वोल्टेज हो गया।
तो जो भी फिजिकल प्रोसेस ऑनगोइंग हो रहा है इसको हम कह रहे हैं एनालॉग कंप्यूटर, क्योंकि ये क्या करता है कि ये, जैसे एक एग्जांपल देता हूं आपको, थर्मोमीटर, ये एनालॉग कंप्यूटर हो गया क्योंकि ये आपके टेम्परेचर को कंटिन्यूअसली और ग्रेजुअली मॉनिटर कर रहा है। डिजिटल कंप्यूटर से इसकी एक्यूरेसी तो कम है, लेकिन जहां पर फिजिकल क्वांटिटी चेंज हो रही है, जहां पर आप नहीं चाहते कि कोई डिस्क्रीट फॉर्म में निकाले और उसको यूज करें या ना डेटा, क्योंकि जब भी हम डिस्क्रीट फॉर्म में चेंज करते हैं, जिसे हम डिस्क्रिटाइजेशन कहते हैं या उसको और मतलब मैं अगर टेक्निकल शब्दों में कहूँ तो क्वांटाइजेशन कहते हैं। तो क्वांटाइजेशन अगर आप करेंगे तो डेटा लॉस होगा, या डिस्क्रीट फॉर्म में करना चाहेंगे वहां पर आप नहीं करना चाहते, वहां पर जो एक्चुअल चीज है उसी को करना चाहते हैं, उसे हम कहेंगे आपका एनालॉग कंप्यूटर, राइट। तो जहां पर रियल टाइम एनवायरनमेंट में काम हो रहा है और चीजें चेंज हो रही है, जैसे एयरक्राफ्ट हो गया, सिमुलेशन एयरक्राफ्ट हो गया, न्यूक्लियर पावर प्लांट हो गया, हाइड्रोलिक या इलेक्ट्रॉनिक नेटवर्क्स हो गया, वहां पर आप ये एनालॉग का यूज करते हैं। अब हाइब्रिड कंप्यूटर्स क्या होते हैं? एनालॉग और डिजिटल टेक्नोलॉजी को दोनों मिला दीजिए। जो एनालॉग कंप्यूटर का की स्पीड है और जो डिजिटल कंप्यूटर की एक्यूरेसी है, इन दोनों को मिला के आप या तो डेटा को डिजिटल से एनालॉग कन्वर्ट करिए या एनालॉग से डिजिटल कन्वर्ट करिए। तो ये सारे काम यहाँ पर होते रहते हैं। जैसे डिफरेंशियल इक्वेशन आपको प्रोसेस करना है, लॉजिकल ऑपरेशन डिजिटल पार्ट कर लेगा लॉजिकल ऑपरेशन को, और आपका एनालॉग कंपोनेंट कर लेगा डिफरेंशियल इक्वेशन को, अगर इस तरीके से करना है तो दोनों ही के आपके जो फायदे हैं वो आप यूज करते हैं, राइट। तो जो हाइब्रिड कंप्यूटर्स हैं, ये जहां पर आपके कॉम्प्लेक्स सिमुलेशंस होते हैं वहां पर आप ये हाइब्रिड का यूज करते हैं। अब अगर आप क्लासिफिकेशन और करना चाहें जो कंप्यूटिंग कैपेबिलिटीज है उस हिसाब से कि इनकी कैपेबिलिटी कैसी है कंप्यूटर, तो माइक्रो कंप्यूटर, इसको हम पर्सनल कंप्यूटर भी बोलते हैं। इसमें माइक्रो प्रोसेसर होता है, यानी कि सीपीयू एक सिंगल चिप पे होगा और इसमें डेस्कटॉप लैपटॉप दोनों आते हैं, राइट। इसमें क्या होता है कि आपको डेटा, मतलब जितना आप डील कर रहे हैं कम डेटा इसमें रख सकते हैं, और बहुत सारी चीजें इसमें चलती हैं, जैसे work station, computer aided design करना है, मल्टीमीडिया करना है, एडवर्टाइजिंग करनी है, तो जो ये चीजें हैं। और खासतौर पे जैसे अगर आप पीडीएस की बात करें, बहुत छोटे जो पोर्टेबल कंप्यूटर होते हैं पीडीएस, पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट और टैबलेट्स जिनमें वायरलेस टेक्नोलॉजी आती है, ये भी माइक्रो कंप्यूटर के ही क्लासिफिकेशन में आते हैं। फिर आते हैं आप मिनी कंप्यूटर पे। यहां पर क्या होता है कि मल्टीपल यूजर का सपोर्ट होता है, एक ही मशीन में मल्टीपल यूजर काम कर सकते हैं, और वहां पर करते हैं जहां पर बहुत सारे डिपार्टमेंट इंटरकनेक्टेड हो, जहां पर छोटा कोई बिजनेस है, ऑर्गेनाइजेशन है, वहां पर आपको मल्टीपल यूजर का सपोर्ट देना है तो मिनी कंप्यूटर का यूज करेंगे। मेन फ्रेम्स, ये बड़े पावरफुल और बड़े बड़े आपके कंप्यूटर होते हैं। बड़ा मतलब साइज के बारे में तो है ही है, साथ में आपके पावरफुल भी होते हैं। इसमें मेमोरी भी बहुत तेज होती है और प्रोसेसिंग पावर भी होती है। जैसे आपको कोई ह्यूज डेटाबेस, अगर आप गूगल की बात करें या फेसबुक की बात करें, तो इनके पास इतना डेटा है, ये कैसे डील करते हैं इसको, ये मेन फ्रेम्स का यूज करते हैं और बहुत तेज करना पड़ता है इनको।
और जैसे ऑर्गेनाइजेशन, बड़े बड़े बैंक हैं, इंडस्ट्रीज हैं, यहाँ पर बहुत सारे एक साथ आप हजारों लाखों यूजर्स एक साथ डील कर सकते हैं मेन फ्रेम्स के लिए। फिर आगे आ गया सुपर कंप्यूटर्स। ये तो बहुत फास्ट, बहुत एक्सपेंसिव कंप्यूटर्स होते हैं। ये बिलियंस ऑफ इंस्ट्रक्शन, आप देखें कि पीटा बाइट्स में, जैसे अगर आप चाइना की बात करें जो उनके पास अभी फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर है 65 पीटा बाइट जा रहा है उनका, तो इसमें मल्टी प्रोसेसर होता है, तो एक प्रोसेसर नहीं होता इसमें, बहुत सारे प्रोसेसर होते हैं, सब पैरेलल कंप्यूटर, पैरेलल कंप्यूटिंग के हिसाब से जुड़े होते हैं। इसमें सारी चीजें मतलब ह्यूज तरीके से जुड़ी होती है और एक साथ सारे प्रोसेसर, सारे जो इंटरलिंक चीजें हैं, जैसे वेदर फॉरकास्टिंग करनी है आपको, ये सारे एक साथ काम कर रहे होते हैं। तो सुपर कंप्यूटर मेन फ्रेम में अंतर ये है कि सुपर कंप्यूटर छोटे कम प्रोग्राम को बहुत तेज चलाता है, जबकि मेन फ्रेम सारे प्रोग्राम को कॉन्करेंटली चलाता है, बहुत सारे प्रोग्राम को एक साथ चलाता है। तो ये आपका पहला चैप्टर था computer fundamentals का। हमने जानने की कोशिश की कंप्यूटर्स के बारे में, पार्ट्स के बारे में और उनकी क्लासिफिकेशन। आगे और बाकी है। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।